मेरे साथी एक बात को फील करना, आपको सिर्फ अपना रिजल्ट का टेंशन है, लेकिन हमें ना मेरे यारो आप सभी के रिजल्ट का टेंशन है। आपके अंदर की सबसे बड़ी बेचैनी आपका रिजल्ट है, लेकिन इस बात को मैं आपको बता देना चाहता हूं, आपसे ज्यादा बेचैनी हमें है आपका रिजल्ट देखने के लिए। सबसे पहले मेरे दोस्त मैं इस बात को बता देना चाहता हूं कि आज आपके अंदर की सबसे बड़ी टेंशन जो आपका रिजल्ट को लेकर के है, मैं उसकी सस्पिशन को खत्म कर दूंगा, उसकी परेशानी को खत्म कर दूंगा, और ऐसा खत्म करूंगा ना मेरे यारो कि रिजल्ट का जो टेंशन है ना वो जड़ से खत्म हो जाएगा। ठीक है, सबसे पहले मैं इस बात को बता देना चाहता हूं, इस वीडियो में ना आपके लिए कुछ ऐसे गुप्त निरूपणीय सूचना लेकर के आया हूं, जानकारी लेकर के आया हूं, जो शायद आप इस बात को सुनोगे ना तो आपके अंदर की जो दिल की जो बेचैनी है ना वो उछाल मारेगा। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं मेरे दोस्त, अब तक ने आपने बहुत सारा वीडियो देखा होगा, लेकिन ये 10 मिनट का वीडियो जो है ना मेरे दोस्त आपके जीवन में बहुत बड़ी प्रकाश देने वाली है। सबसे पहले करना क्या है, आपके पास है गूगल, कहोगे हाँ गुरुजी आपके पास है ना फोन, अरे फोन है तभी तो मेरा वीडियो आप देख रहे हो ना। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा ना, आपको अपने मोबाइल के गूगल में जाना होगा सर, ठीक है, हाँ। और गूगल में जाने के बाद आ जाइएगा सर, ठीक है। गूगल में जाने के बाद आपको सर्च करना है बी सी ई सी ई, देखो आगे यहाँ पे, ठीक है, आपको सर्च करना है। फिर आपको देखो क्या करना है ना, एक नंबर वाले पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ना मेरे दोस्त, Bihar Polytechnic बिहार पैरामेडिकल का सबसे कहता है ना सबसे ऐतिहासिक रूल यही है सर। यहीं से आपका Bihar Polytechnic की सबसे रणनीति क्या होती है, तैयार होती है। लोग आपको बहुत कुछ सिखाएगा, क्योंकि पता है मेरे दोस्त, मुझे पता है रिजल्ट का जो पल होता है ना मेरे यारो, बहुत अंदर की एक अलग फीलिंग होती है। वहां पे पता है क्या करेगा लोग, आपको अनयूज कर लेगा, लोग आपको मिसयूज कर लेगा। हालांकि उन्हें भी पता है कि इस बच्चे को मैं कब तक बेवकूफ बनाऊंगा। मेरे साथी देखो, मैं एक चीज समझना, इस बात को मेरे बातों को समझना मेरे दोस्त, पता है मैं आपको एक चीज दिखाना चाहता हूं। आप कहोगे सर ये मास्टर ऐसे क्यों बोलता है, देखो एक को मैसेज मैं सीन नहीं किया हूं सर आज से, ना तो मेरा स्टाफ किया है सर। मेरा ऑफिस टाइमिंग है 9 से 6। जो भी लोग मेरे नंबर पे कॉल करते हैं, मेरे नंबर पे मैसेज करते हैं तो 9 से 6 करेंगे, सुबह 9 से लेकर के शाम 6 बजे तक। देखो सर सारा बच्चे का मैसेज पेंडिंग है, देखो ना कितना मैसेज पेंडिंग है, देखो सब हरे हरे दिखेगा, देखो सब हरा हरा दिखेगा सर। पता है अभी मेरे पास ना मेरे दोस्त चार हजार चौसठ मैसेज में पेंडिंग में रखा हुआ हूं। पता है क्यों? सारा बच्चा का रिजल्ट का ही इंक्वायरी है।
फिर ना मुझे, मेरे दोस्त मैं बताता हूं ना, जब इतना सारा मैसेज देखता हूं ना तो मुझे लगता है ना मेरे यारों कि मैं क्या करूं। लेकिन क्या करोगे सर? देखो पहली बात तो है ना कि टीचर्स आपके पास, रुक जाओ पहले मैं आपको बताता हूं नोटिफिकेशन को, ठीक है। सुनो देखो, आपका एग्जाम हुआ बाईस जून को, पैरामेडिकल का एग्जाम हुआ तेईस जून को। Bihar Polytechnic और पैरामेडिकल का रिजल्ट साथ ही आता है, दोनों का एक साथ रिजल्ट आता है, ठीक है सर। आ जाइएगा, आपका जब रिजल्ट आएगा ना मेरे यारो, तो यहां तक आपने आप आ गया। देखो बहुत सारे लोग जो होता है ना कि देखो अगर पिछले साल के अकॉर्डिंग देखोगे सर, या दो तीन साल पीछे बैक जाओगे ना, 2018 से देखना, ठीक है, 17 से ऑफलाइन होता था, लेकिन 18 से सब कुछ ऑनलाइन हो गया सर, ठीक है। हाँ, 17 तक Bihar Polytechnic का फॉर्म भी जो है ना वो ऑफलाइन भराता था, ठीक है, स्पीड पोस्ट करना पड़ता था 2017 तक में फॉर्म को, ठीक है। लेकिन 18 से सब कुछ मॉडरेट हो गया, काउंसलिंग भी ऑनलाइन होने लगा, सब कुछ हो गया। तो 18, 19, 20, 21, 22, 23, अगर ये 4 साल 5 साल का रिकॉर्ड देखोगे ना तो हर समय, क्योंकि देखो आपके बच्चे जो होते हैं ना Bihar Polytechnic में लगभग 2 लाख प्लस बच्चे होते हैं, ठीक है। तो उनका कॉपी जो होता है ना मेरे दोस्त, ओएमआर के थ्रू चेक होता है सर, ठीक है। हाँ, तो आपका जो कॉपी चेक होने के बाद कॉपी रीचेक होता है, रीचेक होने के बाद देखो सर होता क्या है ना, अब मैं आपको बताता हूं। आपका भी 40 क्वेश्चन सही है, मेरा भी 40 क्वेश्चन सही है, ठीक है। तो आप ये जरूरी थोड़ा, ये, ये तो गारंटी नहीं कि दोनों का रैंक सेम आएगा, अलग-अलग रैंक आएगा दोनों का। तो बीसीईसी ने इस बात को बैठाता है, उसका नॉर्मलाइज करता है, बीसीईसी ने पूरी गंथन करता है। देखो सिंपल फंडा सोचो ना जरा आप दिल से, आपका भी 90 में 50 क्वेश्चन सही है, मेरा भी 90 में 50 क्वेश्चन सही है, तो ऐसा थोड़ा होना है कि आपका भी 4000 रैंक आएगा तो मेरा भी 4000 रैंक आएगा। नहीं मेरे यारो, अगर आपका 4000 रैंक है तो मेरा 4010 होगा। वो किसके तहत होता है? तो नॉर्मलाइज परसेंटेज के तहत होता है, ठीक है। जैसे आप अगर 90 में 40 क्वेश्चन आपका सही है, आप 90 क्वेश्चन को रंगे हैं जिसमें आपको 40 सही हुआ है, हमने 80 क्वेश्चंस ही रंगा है जिसमें मेरा भी 40 सही है, 40 आपका सही, 40 मेरा सही, लेकिन आप 90 क्वेश्चन रंग के 40 सही किए और हमने 80 क्वेश्चन रंग के 40 सही किया है, तो मेरा रैंक अगर 3000 होगा तो आपका रैंक 4000 होगा। इस बात को समझना। तो सर एक अलग तहत जो है ना बीसीसी के रूल को कोई समझ ही नहीं पाता है, और यही चीज को मैं समझाना चाहता हूं। जैसे यूपी में देखना नॉर्मलाइज परसेंटेज जारी किया है, यूपी इस बार पहली बार क्या है कि नेगेटिव मार्किंग को हटा दिया है। यूपी पॉलिटेक्निक नेगेटिव मार्किंग को हटाया था, नॉर्मलाइज परसेंटेज को ऐड कर दिया है, ठीक है। और आप सबके बड़ी खुशी की बात है मेरे दोस्त कि मैंने आप सबसे कहा था कि 1 से 5 रैंक तक वाले को आईफोन दूंगा, जो कि उत्तराखंड में 4 रैंक लाया है, झारखंड में छठा रैंक लाया है, यहां तक कि मेरे दोस्त इस बार पूरे यूपी में तीसरा रैंक लाया है।
बस बिहार का रिजल्ट आने दो, रियल झांकी तो बिहार है, बिहार की रिजल्ट आने दो, सबको कॉलेज मिल जाएगा। सारे छात्र को एक बार मैं पटना बुलाऊंगा, जिनको गवर्नमेंट कॉलेज सिर्फ मिलेगा उनको भी बुलाऊंगा और सभी को मेरे तरफ से एक गिफ्ट मिलेगा। और एक से पांच तक वाले को आईफोन मैं अभी भी देने की बात कर रहा हूं, मैं मुकरा नहीं हूं, बट मेरे दोस्त बिहार वाला भी रिजल्ट आएगा तब ना दूंगा, सबको एक साथ बुला करके दूंगा, ठीक है। हाँ, इसलिए किसी को ऐसा मत समझना कि नहीं दूंगा, सबको दूंगा, ठीक है। आ जाना। अब देखो सर, यहां से समझना मेरी बातों को सर, आ जाओ। देखो जब भी रिजल्ट आएगा, अनुमान है सर कि हमारा जुलाई के ना सेकेंड वीक तक में आ जाएगा। जुलाई का सेकेंड वीक कहने का मतलब है चौदह जुलाई पंद्रह जुलाई के अंदर में रिजल्ट आपका जारी कर देगा। लेकिन सर रिजल्ट जारी करना तय है, लेकिन रिजल्ट जारी करने से पहले ना मेरे दोस्त आपको बहुत बड़ी बड़ी आपको ना वीडियो रोज आएगी। देखो रिजल्ट का सीजन आ रहा है ना, रोज दस गो वीडियो आएगा, लेकिन मैं आपसे एक चीज कहूंगा, वीडियो नहीं देखना है। ये वेबसाइट पे आ जाना है। रिजल्ट आने से चौबीस घंटा पहले हमने क्या कहा मेरे दोस्त, ये बीसीईसी ने चौबीस घंटा पहले, बारह से चौबीस घंटा पहले बीसीईसी ने एक अपडेट कर देता है। मैंने क्या कहा सर, रिजल्ट आने के बारह से चौबीस घंटा पहले बीसीईसी ने एक अपडेट डालता है कि आपका रिजल्ट आने वाला है। वो अपडेट कहां डालेगा, तो ये लेटेस्ट अपडेट में से डालेगा। हाँ, यहां पे देखो आईटीआई का रिजल्ट आया तो यहां पे डाल दिया था नोटिफिकेशन। डीसीसी Bihar Polytechnic एलई का रिजल्ट आया था तो नोटिफिकेशन डाल दिया था। तो जब भी आपका रिजल्ट आएगा ना, उससे बारह से चौबीस घंटा पहले आपको यहां पे डाल देगा। अगर ज्यादा ही आपको वीडियो देखने का शौक है मेरे दोस्त, तो आप एक बार डेली का डेली एक बार गूगल खोलना, प्रत्येक दिन एक बार गूगल खोलना, बीसीसी जाके सर्च करना, यहां पे आना और देखना क्या Bihar Polytechnic पी का कोई अपडेट आया हुआ है, नहीं अपडेट आया हुआ तो नहीं रिजल्ट आएगा। दूसरी बात सर, यहां तक आपने समझ गया, रिजल्ट आपका है सर पंद्रह से जुलाई तक के अंदर आ जाएगा। लेकिन जब भी रिजल्ट आएगा ना मेरे यारो, तो सबसे पहले मैं आपके तक वीडियो बना करके डाल दूंगा। इस बात को समझना, कहीं पे मेरे दोस्त आपको गुमराह होने नहीं दूंगा, कहीं पे आपको परेशानी में जाने नहीं दूंगा मेरे दोस्त। देखो मैं ये चीज नहीं चाहता हूं, आप लोगों कुछ लोगों को लगता है कि मैं दूसरे टीचर को सर नीचे गिराना चाहता हूं, नहीं मेरे यारो, मैं सभी टीचर्स को कहता हूं कि आपने बच्चे से इतना पैसे कमाते हैं, बच्चे की वजह से आपका पेट चलता है, आपका गाड़ी चलता है, आपका शर्ट खरीदाता है, अब बच्चे की वजह से आप इंजॉय करते हो बच्चे के पैसे पे, तो फिर बच्चे को मूर्ख क्यों बनाते हो? मुझे इस बात की सर फील है। सर अभी हमारी कोई उम्र नहीं, हमारा कैरियर बहुत लंबा है सर, मैं अभी से घिरना फैलाना नहीं चाहता हूं, इस बात को समझना। मेरी मकसद सर यही है और हमारा कोई मकसद नहीं है सर। पता है मैं बच्चे का रिप्लाई नहीं देता हूं ना तो मैं तब भी मैं रोता हूं, लगता है सर क्या सोचेगा बच्चा रिप्लाई नहीं देता है, लेकिन परेशानी है सर, मैं कितने लोगों को रिप्लाई दूं। हालांकि हमारी टीम जो है ना सर, हमारी टीम के लोग पागल हो चुका है, लेकिन इसलिए मैं कहता हूं सर गुमराह मत होना, ठीक है। हाँ आ जाना। अब हम लोग आते हैं सर मेन हमारा टिप्स की तरफ, ठीक है। हाँ मेन हम लोग आते हैं अपने मुद्दा की तरफ से, ठीक है। देखो बहुत सारे बच्चे जो है, देखो मैं आपको बताता हूं, हंड्रेड परसेंट बच्चा एग्जाम दिया है ना, तो मैं देखो मैं आपको बताता हूं, हंड्रेड परसेंट बच्चा जो एग्जाम दिया है ना, तो इस बात को समझना, हंड्रेड परसेंट एग्जाम जो बच्चा दिया है ना मेरे दोस्त, तो हमें लगता है ना मेरे दोस्त कम से कम ना, कम से कम देखो सर पचास परसेंट बच्चा वैसा है जो पता है क्या मतलब जो है ना बीस, मतलब पच्चीस से तीस क्वेश्चन रंगा है सही सही, हाँ पच्चीस से तीस क्वेश्चन क्या है सही सही रंगा है नब्बे में, हाँ आ जाना। बाकी मेरे दोस्त इस बात को समझना कि हमारा तीस परसेंट बच्चा वैसा है ना पूरे पेपर का, तीस परसेंट बच्चा वैसा है, तीस नहीं यहाँ पे मानो इसको साठ परसेंट करो सर, हाँ आ जाना। और यहाँ पे ना मेरे दोस्त बीस परसेंट बच्चा वैसा है, बीस नहीं इसको तीस परसेंट बच्चा वैसा है जो पता है क्या सर ये तीस से ना मतलब मानो ना इसको बीस परसेंट करो ना, बीस परसेंट बच्चा वैसा है जो तीस से चालीस के बीच में क्वेश्चन को रंगा है सही सही, हाँ तीस से चालीस क्वेश्चन सही सही किया है सर ये बच्चा। फिर ये बच्चा जो है ना मेरे दोस्त दस परसेंट बच्चा वैसा है, मानो इसको तीस करो ना, इसको तीस परसेंट, दस परसेंट बच्चा वैसा है मेरे दोस्त जो नब्बे में ना, नब्बे में ना पचास से प्लस गया है सर, ठीक है, हाँ हाँ नब्बे में पचास से प्लस गया है सर दस परसेंट बच्चा। और इसी में दो से तीन परसेंट बच्चा जो है मेरे दोस्त क्या नब्बे में ना सत्तर मार्क के आया है, पचहत्तर मार्क के आया है, अस्सी मार्क के आया है, ठीक है। Bihar Polytechnic को कोई आंसर क्यूब जारी नहीं होता है, ठीक है। इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूं मेरे दोस्त, देखो रियल कहानी है यहां तक मेरे दोस्त, देखो जो इंटेलिजेंट बच्चे होते हैं, जो बच्चे अच्छे होते हैं, ठीक है, जैसे जो बच्चों को सरकारी कॉलेज चाहिए उसमें देखो ये हंड्रेड परसेंट बच्चा में से पता है क्या है सर, ये हंड्रेड परसेंट बच्चा में से बीस परसेंट छात्र जो है ना, इस बात को सुनना, मैं मैं पढ़ाता हूं मुझे पता है ना, बीस परसेंट वैसे छात्र है ना मेरे दोस्त जो सिर्फ और सिर्फ पॉलिटेक्निक का एग्जाम दिया है, वो कॉलेज लेना नहीं चाहता है। पता है क्यों? क्योंकि वो पता है टेंथ का एग्जाम दिया, उसके पास कोई ऑप्शन नहीं था, पॉलिटेक्निक का फॉर्म भर दिया। टेंथ का एग्जाम होता है फरवरी में, पॉलिटेक्निक का एग्जाम होता है जून में। कितना का गैपिंग है? मार्च, अप्रैल, मई, जून, चार महीना का गैपिंग है। कोई कोई लड़का चार महीना पॉलिटेक्निक का तैयारी करेगा रिस्क लेकर के? बीस परसेंट बच्चा रिस्क लेकर के तैयारी नहीं करता। वो बच्चा आईआईटी की तैयारी करने निकल जाता है, मेडिकल की तैयारी करने निकल जाता है, ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम की तैयारी करने निकल जाता है। बस वो बच्चे अपने अंदर की क्षमता को आजमाने के लिए बीस प्रतिशत बच्चा जो है ना वो एग्जाम देता है, लेकिन एडमिशन नहीं लेता है। अब बताओ, लेकिन सर वो बीस परसेंट बच्चा जो भटकता है ना, वो अच्छे बच्चे भटकते हैं। जो बच्चे पढ़ने में तेज होते हैं वही बीस परसेंट बच्चा भटक जाता है। आईआईटी का तैयारी करने वाला बच्चा कमजोर बच्चा जाएगा नहीं मेरे दोस्त।
इस बात को समझना, रेशियो टीचर तो यही चीज समझ नहीं चाहता, समझना नहीं चाहता, और यही चीज को मैं समझाना चाहता हूं। यह हर घर की बात है। आप अपने दोस्तों में, आप अपने पांच दोस्त होंगे, अगर आपका कोई पांच दोस्त फॉर्म भरा होगा ना, तो अगर हमें दो चार को दोस्त ऐसा होगा ना जो आईआईटी की तैयारी कर रहा होगा, ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहा होगा, ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम चालीस हजार देकर के ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहा होगा, क्या वो चालीस हजार रुपया छोड़ करके आएगा पॉलिटेक्निक की तैयारी, पॉलिटेक्निक का फॉर्म आती है कॉलेज आने के लिए? नहीं आएगा। इस बात को समझना। मैंने देखा है मेरे दोस्त, चीजों को मैंने देखा है, इसमें से ना दस परसेंट और छात्र सटेगा, हटेगा। तो कैसे हटता है तो मैं आपको बताता हूं, रियल रेशियो बताता हूं। सौ में तो बीस परसेंट छात्र वैसा ही छट गया, ओकरा में दस परसेंट और छात्र छटेगा। कम से कम ना मेरे दोस्त पांच से आठ परसेंट छात्र छटेगा, जो बढ़िया रैंक वाला है, जो बढ़िया रैंक वाला है। मैंने क्या कहा? मैंने कहा जो बढ़िया रैंक वाला है वो हटेगा। क्यों पता है? वो लड़की होगी चाहे लड़का होगा, उसको चाहिए अपना घर का कॉलेज, अपना घर के बगल का कॉलेज। घर के बगल का कॉलेज नहीं मिलता, एडमिशन नहीं लेता है। पांच परसेंट छात्र वैसे है। मैं आपको बताता हूं ना मेरे दोस्त, हमारी वीडियो लेट से आती है। हमें देखो सर ऐसी कोई नियत नहीं रहता है कि हम डेली दो चार पांच को वीडियो अपलोड कर दे रहे हैं, व्यू आइए रहा है, पैसा आइए रहा है। नहीं मेरे यारो, हमारी आत्मा जो है ना सर वो साथ नहीं देगा। पांच से आठ प्रतिशत बच्चा जो है ना वो वहीं छट जाता है। उसको घर के बगल का कॉलेज चाहिए, उसको सिविल चाहिए, सिविल नहीं मिला तो नहीं करेगा वो, वो अगर घर के बगल का कॉलेज चाहिए। और इस बात को आपको पता है कि आपका काउंसलिंग जो होता है वो ऑनलाइन होता है। तो पहले ऑफलाइन होता था तो घर के बगल का कॉलेज मिल जाता था, अब काउंसलिंग ऑफलाइन हो, ऑनलाइन हो गया, तो ऑनलाइन हो जाने से कहीं कहीं भी कॉलेज मिल जाता है। काउंसलिंग पे डिपेंड करता है कि आप काउंसलिंग किस तरह से कर रहे हो। तो पांच से आठ परसेंट बच्चा उन्हें छट्टा, अब बीस परसेंट बच्चा उन्हें छट्टा। मान लो ये तीस परसेंट जो बच्चा छट्टा ना मेरे यारो, वो एकदम जो कहता है ना गारंटी वाला बच्चा है, मेरिट वाला बच्चा है, जो तीस परसेंट छट्टा, सिलेक्शन पचासी परसेंट वाला में आता है, इसमें कितना बीस परसेंट छात्र और बच गया। यही बीस परसेंट बच्चा क्या करता है, कॉलेज तक पहुंच पाता है। आप रेशियो निकाल पाते कहां हो? आप लोग तो सिर्फ कुछ कुछ बोलते रहते हो। तीस परसेंट बच्चा छट गया जो मेरिट वाला है, उसको कॉलेज मिलने हुआ भी नहीं लेगा वो तीस परसेंट बच्चा। मैं आपको बताता हूं ना, अब यही बीस परसेंट बच्चा जिसके आंखों में जुनून है, आंखों में जान है, लेकिन इस बात को समझना, आप पॉलिटेक्निक जब करोगे ना टेंथ के बाद, तो पॉलिटेक्निक के साथ साथ आपको ट्वेल्थ का भी डिग्री देगा। इस बात को दिल में रखना। और मैं सभी छात्रों से अनुरोध करता हूं कि पॉलिटेक्निक कर लेना, क्योंकि सर तीन साल के अंदर में आपको ट्वेल्थ का डिग्री मिलेगा और जूनियर इंजीनियर का डिग्री मिलेगा। इस बात को आप दिल में रखना मेरे यारो, ठीक है। हाँ, अब बताना, अब देखो सर, अब इसके अनुसार से मैंने क्या कहा था, यूपी का भी मैंने Cut-off कहा था कि जिसका पचास है वो सेफ स्कोर में है, वही हुआ।
दो, जिस 200 नंबर वाला एकदम सेफ स्कोर में चला गया। मैंने बार बार कहा था, ठीक उसी प्रकार इस बार भी मैं कह रहा हूं मेरे दोस्त पॉलिटेक्निक, हालांकि Bihar Polytechnic का तो बात ही अलग है सर, यहाँ तो मैं खुद ही एक अलग का चीज हूं, ठीक है, और खुद ही बिहार वालों को मैं सर एक अलग नजरिया से मैं देखता हूं। ये हम खुद ही बिहार से हैं, मैंने खुद ही पॉलिटेक्निक किया है सर। एक क्वेश्चन 5 नंबर का होता है आपका, टोटल 90 क्वेश्चन का पेपर होता है, 450 नंबर का पेपर होता है। जो बच्चा का नाम मेरे दोस्त, जो बच्चा का 40 क्वेश्चन सही है ना, जो 90 में 40 सही है ना मेरे दोस्त, 90 में 40 का मतलब पता है क्या? 90 में 40 क्वेश्चन सही करने का मतलब पता है कितना नंबर? आपको 200 नंबर है। चा-, 450 में आपका 200 नंबर है सर। ये पता है ये क्या है? ये हमारा सेफ स्कोर है। आ जाना, सेफ स्कोर का मतलब समझ रहे हो? ये बंदा ना जिस कॉलेज पर हाथ रख देगा ना, चाहे अगर आप जनरल से भी है ना, अगर आप जनरल से भी हैं तब भी अगर आपका 40 क्वेश्चन सही हो रहा है ना, तो आपको government college electrical mechanical civil branch के साथ फिक्स है। और आप सबके लिए मैं एक बहुत बड़ी काम भी कर रहा हूं। टोटल आपके बिहार में 44 गो कॉलेज है सर, ठीक है, हाँ, government college, total government college 44 गो है, जहां पे दो गो जो है ना वो सिर्फ गर्ल्स के लिए कॉलेज है, एगो पटना 14 और एक मुजफ्फरपुर है। बाकी 42 ऐसे कॉलेज है जिसमें boys and boys and girls दोनों एडमिशन ले सकता है। और ये सारा कॉलेजों का मैं प्रत्येक ब्रांच का, प्रत्येक कॉलेज का एक ओरिजिनल कटऑफ मैं निकाल रहा हूं। और ये मैं जब से आपका एग्जाम खत्म हुआ तब से मैं यही काम कर रहा हूं। और जिसका मेरे दोस्त 35 प्लस सही है उनको भी सरकारी कॉलेज फिक्स है, नहीं तो ना मेरे यारो आप जाकर के पिछले साल का कट ऑफ देख लेना। लेकिन हाँ, आपके अंदर ना सर धीरज रखने की क्षमता होगा, फर्स्ट राउंड में नहीं मिलेगा तो सेकंड में मिलेगा, लेकिन सर जिसका 40 है ना उसको जो राउंड में चाहेगा वही राउंड में मिलेगा, ठीक है, हाँ। और इस बार टॉप जो है सर, एक रैंक जो है वो आपको 65 से 70 क्वेश्चन सही। ये बात जरा बताओ कि मैं आपको पहले से बता रहा था कि नहीं बता रहे थे कि यूपी Bihar Polytechnic का क्वेश्चन का लेवल ही अलग होता है। ये बात मैंने आपको पहले से बता रहा था, जरा बताओ कि मैंने नहीं बता रहा था। मेरे हाथ में कलम है मेरे यारो, जरा बताओ कि मैंने ये बात बता रहा था कि नहीं बता रहा था। मैंने बता रहा था, मुझे पता है आपको दिलासा नहीं दिला सकता हूं, झूठ का मेरे अंदर होता ही नहीं है। ये बात मैंने आपको पहले से बोल रहा था और आज यही साबित भी होने वाला है। जिसका 60 से 65 से 70 क्वेश्चन सही रहेगा ना, 60 प्लस, वो 100 500 रैंक के अंदर आ जाएगा। इस बात को दिल से समझना। और जिसका 65 से 70 रहेगा, रैंक 1, रैंक 2, रैंक 3, यही सब आएगा। इस बात को दिल में समझना। जिनका 35 प्लस सही है आराम से रहिए, कॉलेज सबको मिलेगा। देखो सर ये आपका क्वेश्चन सही है, सबसे मेन मकसद जो है ना वो रैंक कार्ड आने पे है, इसलिए आप लोग ना रैंक कार्ड का इंतजार करिए, अच्छे से इंतजार करिए। रैंक कार्ड आएगा, मैं आपके सामने सबसे पहले मैं आपके बीच वीडियो बना करके डाल दूंगा, ठीक है। दूसरी बात, आपके अंदर के हर एक परेशानी से मैं लड़ूंगा। कोई दिक्कत होता है, कोई कष्ट होता है, आप हमारे इंस्टाग्राम पे मैसेज करना, ठीक है, देखो सर मेरे पास कोई फोन नहीं होता सर, ठीक है, हाँ मेरे पास कोई फोन नहीं होता सर, ठीक है, हाँ, और ना ही मैं अपना पर्सनल नंबर किन्हीं को देता हूं। अगर जिनको हमसे बात करना रहता है ना, वो हमारे इंस्टाग्राम आईडी पे मैसेज करना। मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, पता है क्या, संदीप, संदीप हाइफेन अठारह बयालीस जीरो, ठीक है, ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी है। आप सब इसे क्या करना, फॉलो कर लेना। वहां पे मैं आपकी समस्या जब हमको टाइम मिलेगा तब मैं आपका कमेंट का जवाब दे दूंगा मैसेज का सर, ठीक है, हाँ। दूसरी बात, हमारी टीम का जो नंबर है वो सुबह नौ से शाम छह बजे तक आप कॉल कर सकते हैं उस नंबर पे, ठीक है सर, हाँ। और प्लीज मेरे दोस्त ज्यादा फालतू का मैसेज मत करना, रिजल्ट आने दीजिए, सबका समस्या होगा। और 2025 वाला बैच जो आएगा पॉलिटेक्निक का मेरे दोस्त, वो अभी नहीं आएगा। 2025 का जो बैच आएगा मेरे दोस्त, वो आपको अभी नहीं आएगा, वो जुलाई के लास्ट में आएगा। सर मैंने क्या कहा, जुलाई के लास्ट में आएगा 2025 का बैच पॉलिटेक्निक का। पहले Bihar Polytechnic का रिजल्ट आएगा, रिजल्ट दिखाऊंगा, जलवा दिखाऊंगा, तब बैच को लॉन्च करूंगा। लेकिन आप सबको बता देना चाहता हूं, टेंथ वाले बिहार, टेंथ वाले बोर्ड 2025 में जो देने वाले हैं उनका बैच आ रहा है, तो आप अपने छोटे भाइयों को बोल देना एक से दो दिन के अंदर में बैच लॉन्च हो जाएगा, ठीक है। लेकिन मेरे दोस्त मैं आपके बीच ना प्रत्येक कॉलेज के प्रत्येक Cut-off वाइज वाला एक वीडियो लेकर के आऊंगा, ठीक है, वो बहुत जल्द एक से दो दिन के अंदर लेकर के आऊंगा। तो अगर आपने इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो शिद्दत और प्यार और मोहब्बत के साथ मेरे दोस्त इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने सभी दोस्तों और सभी साथियों तक सेशन को शेयर कर दीजिएगा। और जरा बताना मेरे दोस्त कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। तहे दिल से शुक्रिया मेरे साथी, thank you सभी को दिल से लव मेरे दोस्त, बस तहे दिल से शुक्रिया। एक ही चीज कहूंगा, आराम से रहिए, रिजल्ट आएगा सबसे पहले आपका भाई, आपका दोस्त, आपका साथी ना सबसे पहले आपके बीच लेकर के आएगा, ठीक है। तहे दिल से शुक्रिया मेरे साथी, बहुत बहुत धन्यवाद। हम मिलते हैं आप सबके बीच नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, सभी को दिल से लव you, बहुत बहुत धन्यवाद।